आज मैं कस्टड बना रही हूँ इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 200 ml दूद लिया है दो चमच कस्टड पाउडर दो चमच चीनी तो अभी हम कस्टड बनाना स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हम दूद को घरम कर लेंगे अभी दूद गरम हो गया है तो हम इसमें से थोड़ा सा दूद लेकर कस्टड पाउडर का घोल बना लेंगे अभी हम इसका घोल बना लेंगे अभी मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है जब दूद में उबाल आ जाएगा तो हम उसमें इसको एड़ कर देंगे अभी दूर में उबाल आ गया है तो हम इसमें चीनी एड़ कर देंगे और इसे मिला देंगे अभी चीनी अच्छे से मिल गया है तो हम इसमें कस्ट्रेड पाउडर जो घोल कर रखे थे इसे एड़ करेंगे और इसे हम मिला देंगे अच्छे से इसे हम मिलाते रहेंगे और एक मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे अभी ये बन गया है तो हम अभी इसे बन्द कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे अभी ये ठंडा हो गया है तो हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखतेंगे अभी कस्टड ठंडा हो गया है तो हम इसमें कटा हुआ फल एड़ कर दिंगे अभी मैंने इसमें फल एड़ कर दिया है ये भी कस्टड रेडी हो गया है